SLEPS Wellness के Business Presentation में आपका हार्देख स्वागत है हमारी कंपनी का उदेश्य है Healthy India, Wealthy India बिमारी मुक्त भारत, बेरोजगारी मुक्त भारत इसी उदेश्य के साथ हमारे MD&CEU संजीव कुमार जी ने SLEPS Wellness की स्थापना 9 November 2014 में दिल्ली में कीची आज इस कंपनी को साथ साल होने वाले हैं बीते वर्षों में कंपनी ने भारत के अनेग गाउं और शहरों में Health Awareness प्रोग्राम चलाई और लाइफसेर डिजीज के बारे में जागरुप किया उनसे बचने के घरेलू उपाए भी बताए SLPS Wellness Private Limited Ministry of Consumer Affairs भारत सरकार के द्वारा जारी किये गए सभी नियम और निर्देश के अनुसार काम करती है कंपनी के पास कई सर्टिफिकेशन मौझूद हैं जैसे की कंपनी रजिस्ट्रेशन के लिए Ministry of Corporate Affairs Certificate Direct Selling के लिए Ministry of Consumer Affairs का Certificate Food Supplement Product Manufacturing के लिए FSSAI का लाइसेंस Ayurvedic Product Manufacturing Certificate और Import-Export License Product Quality के लिए ISO Certification ISO 9001-2015 Product Usage के अनुसार कंपनी के पास और भी कई सर्टिफिकेशन है जिसमें हलाल, WHO GMP, कोशर, Quality Assurance Group of Organizations भी शामिल है हमारी कंपनी के प्रोड़क्ट की Analytical Testing Eurofins Lab द्वारा की गई है और Quality के सभी पैमाने पर खरा तरने के बाद ही इन्हें Lab द्वारा पास किया गया और ये Lab Reports Worldwide Valid है कंपनी के पास आयूश Standard Mark Certification भी है जो की अपने आप में बहुत बड़ा मार्क है क्योंकि ये है Quality Council of India द्वारा दिया गया है वर्ष 2018 और 19 में कंपनी की ख्याती अंतराश्ट्री स्थर पर पहुँची और कई फिल्मी और साहितीक हस्तियों के हातों सम्मान भी मिले भारत शौरिश्री अवार्ड, संकल्प से सिध्धी अवार्ड 2018 में और International Excellence Award 2019 में जो मशूर अभीनेतरी करीना कपूर के द्वारा दिया गया वर्ष 2018-19 का India's Greatest Brands Award और 2019 में कंपनी को Millennium Brilliance Award मशूर अदाकारा कंगना रनावत के हातों मिला वर्ष 2019 में बिजनस सेक्टर की सबसे प्रतिष्ठित पत्रिका पोर्ट्स इंडिया ने कंपनी के MD और CEO संजीब कुमार जी की तस्वीर को अपने कवर पेज पर नामांकित किया और उनका इंटर्वियू भी मैगजीन में प्रकाशित हुआ 2020 में पूर्व राश्ट्रुपती लेट श्री प्रणम मुखर जी के कर कमलों से श्री संजीब कुमार जी को Champions of Change सम्मान से नवाज अ गया जिसमें देश के कई नामी गिरामी राजनेता समाज सेवी, उद्योग पती और गन मानने लोगों का नाम शामिल था और वर्ष 2021 में संजीब कुमार जी को दोबारा Champions of Change अवाट से सम्माने किया गया अब हम बात करते हैं कमपनी की विजन और मिशन की जो है Healthy India, Welly India आज कल साधरन व्यक्ति की जिंदगी में कई बिमारियों ने जगह ले ली है जिसका मुख्य कारण है हमारा आज कल का Lifestyle जी हाँ जैसे की आज कल खेती के तरीके हमारे उत्पादन के तरीके में बहुत फरक आया है पुराने जमाने में नाक्चिरल तरीके से फार्मिन होती थी और आज कल हर जगह केमिकल्स और पेस्टिसाइट्स का प्रयोग होता है जैसे की अगर हम बात करें पहले की बिमारियों की उन में शामिल थी मलेरिया चिकन पॉक्स प्लेग और ट्यूबर कलोसिस जैसे बिमारिया जिसका मुख्य कारण था लेकिन आज कल के बिमारियां है ऑस्टियो प्रोसिस अस्थमा डाइबटीज स्ट्रोक और कैंसर जिसका मुख्य कारण है हमारा खाना और लाइफस्टाइल हमारी कंपनी इन्हीं लाइफस्टाइल डिजीजिस के उपर काम करती है और लोगों को इनसे बचे रहने के लिए जागरूप करती है कंपनी का संकल्ख था देश के घर घर में जो वैलनेस प्रोड़क पहुंचे वो उच्चितम गुनवत्ता के हों हमारी कंपनी के पास पाच कैटेगरी के प्रोड़क्स है हेल्थ केर प्रोड़क्स ब्यूटि केर प्रोड़क्स है care products, oral care products और food supplements और आप company home care, personal care, personal hygiene जैसे daily use के products भी शामिल करने वाली हैं इन में से बहुत से products ऐसे हैं जो हर घर में इस्तेमाल होने वाले हैं जैसे की Immuno-Doc, Thunder Blast, Gyno-Doc, Ortho-Doc, Joint Curator Oil, EXE JC Ointment, Vain-Doc Oil, Divo-Doc, Punch-Tulsi, Viral-Doc, Stone-Doc, Triflarus, Kid-G-Doc, Thigh-Doc, Pro-Doc, Levo-Doc और Obio-Doc इन सभी product के इस्तेमाल से कई लोगों को बहुत अच्छे results मिले हैं और उनकी कई परिशानिया हल हुई हैं इसके अलावा food supplements जैसे की protein powder, muscle doc, mass doc, slim doc, vita doc, omega doc, mori doc, karsi doc, berry doc और भी अन्य food supplements हैं जो की व्यक्ति की daily needs के product हैं और इसके अलावा भी lifestyle disease से होने वली समस्याओं के products उपलब्ध हैं जो व्यक्ति अपनी जरूरत के अनुसार ले सकता हैं और सभी products की जानकारी company की website www.slepswellness.com पर उपलब्ध हैं किसी भी product के marketing दो तरीके से होती है traditional marketing और direct selling ट्रेडिशनल market में product sale के लिए एक बहुत लंबी chain होती है जिसमें product पहले distributor के पास जाता है फिर whole seller के पास जाता है उसके बाद retailer के पास और फिर कहीं जाके consumer के पास पहुँचता है traditional market में product manufacturing company benefit margin देती जरूर है मगर वो सिरफ distributors, wholesalers और retailers के लिए होता है और वो भी एक limited percentage तक ही सीमित होता है इतनी लंबी distribution list होने की वजह से कभी कभी consumer तक एक बहतर product नहीं पहुच बाता है मगर direct selling में बिना किसी compromise के top quality product direct consumer को दिया जाता है और consumer को एक बहतर quality का product मिलता है और इसके साथ ही एक business opportunity भी मिलती है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे traditional market में अगर आप कोई भी product किसी को भी recommend करें तो आपको कुछ नहीं मिलता सीधा फायदा company को होता है लेकिन यही product अगर direct selling industry के माध्यम से आप तक पहुचता है तो इसमें एक बहतर product के साथ साथ आपको एक अच्छी business opportunity भी मिलती है क्योंकि जो benefit एक traditional company अपने distributor या wholesaler या retailer को देती है उसके हकदार direct selling में आप होती है तो आईए हम जानते हैं अपने marketing plan के बारे में जो की mathematically calculated multi-legged generation plan है इसमें हम सबसे पहले जाते हैं कि direct seller कैसे बना जाए यह registration बिलकुल फ्री है जो sleepiswellness.com से किया जा सकता है या हमारे app से registration कम्प्लीट होते ही और अपने KYC details submit करते ही आप direct seller बन जाएंगे अब बात करते हैं direct sellers के benefits कैसे मिलते हैं अगर आप company के direct seller हैं तो आपको lifetime discount of product usage 5-30% sales commission monthly sales performance commission star sales leadership commission ambassador club leadership commission regular sales commission trips and rewards company गा business plan mathematically calculated multi-legged generation plan है इसमें company 1 SP पर 98 रुपे distribute करती है जो regular sales commission को छोड़के बाकी सभी commissions में distribute होती है तो सबसे पहले हम बात करते हैं sales commission की जो की weekly मिलता है और इस commission के लिए company 43 रुपे निकालती है जब आप company के authorized direct seller बन जाते हैं तो company दो organizations देती है पहली SAO sales achievement organization और दूसरी SGO sales generation organization जैसे जैसे हम company के product के बारे में लोगों को बताते हैं और लोग product को use करके company के साथ काम करना चाहते हैं तो हमारे पास दो options है SAO और SGO इन में से किसी भी organization के अंडर हम किसी को भी place कर सकते हैं जैसे कि अगर मान लो आपका कोई friend है A उसको आपने product sale किया उसको product अच्छा लगा और उसको भी company में काम करना हैं तो आपने उसको SEO के अंडर add कर दिया इसी तरह मान लो आपका कोई friend है B उसको भी company में काम करना हैं तो आप उसको SGO के अंडर add करोगे ऐसे बढ़ते बढ़ते आपने कई लोगों से बात की और उन्हें भी product अच्छे लगे और उन्हें भी company के साथ काम करना हैं तो आप उनको direct अपने अंडर C, D, E, F करके दोनों organizations में बराबरी से place कर सकते हो मगर आप अपना reference दे के A या B की तरफ से नहीं add कर सकते क्यूंकि company pure generation structure पे काम करती है अब बताते हैं sales commission के लिए आप कैसे eligible हो सकते हैं अब मान लो, SAO में 3 लोग हैं और 3ों के purchase का total है 106 SP और SGO में 4 लोग हैं उन 4ों के purchase का total है 158 SP अब commission calculation के लिए company equally SAO से 100 SP और SGO से 100 SP लेगे और बाकी बचे हुए SP next week के लिए carry forward कर देगी commission calculation के लिए company का एक formula है sales commission rate, sales commission rate calculate करने के लिए total number of SP in that week multiply by 43 divided by total equivalent SP of company in that week ये हम एक example से समझते हैं मान लेते हैं company का total SP turnover हुआ एक हफते में 5 लाग SP sales commission company देती है 43 रुपे तो 5 लाग multiply by 43 हो गया 2 करोड 15 लाग और company के total equivalent SP बने 21,500 SP अब 2 करोड 15 लाग को डिवाइड करेंगे 21,500 SP से जो होगा 1000 रुपे है अब company कहती है जिसकी 100 SP की equivalent है उसका rate आया 1000 रुपे company के मुताबिक 1 SP की maximum limit 10 रुपे है और 100 SP match की maximum limit है 1000 रुपे अगर इस calculation में total 1050 भी आता है तो company आपको maximum पर 100 SP equivalent का 1000 रुपे ही देगी sales commission में सभी direct sellers को categorize किया गया है जिसकी अनुसार उनकी weekly maximum eligibility limit decided होती है जो इस प्रकार है यदि आपके self purchase sales point accumulate होते हैं 27 SP तक तो आप executive direct seller category में शामिल हो जाते हैं और आपकी maximum eligibility limit होती है 50,000 रुपे अगर आपके self purchase sales point 52 SP हो जाते हैं तो आप super direct seller category में शामिल हो जाते हैं तब आपकी maximum eligibility 1,000,000 रुपे हो जाती है और अगर आपके self purchase sales point 100 SP हो जाते हैं तो आप premium direct seller category में शामिल हो जाते हो तब आपकी maximum eligibility 1,500,000 रुपे हो जाती है यह था हमारा sales commission अब हम चलते हैं अपने दूसरे commission पे जो है monthly sales performance commission इस commission के distribution के लिए company 33 रुपे निकालती है और यह commission हर महिने की आखरी तारीक को आपके पास आ जाएगा अब यह मिलती कैसे है monthly sales performance commission के लिए company ने कुछ levels रखे हुए है अगर आप bronze की बात करें तो आपके SAO में 200 SP और आपके SGO में 100 SP का business generate होता है तो आप bronze rank achieve कर लेंगे next rank है silver rank इसको achieve करने के लिए आपके SAO में 600 SP और SGO में 300 SP का business होता है तो आप silver rank achieve कर लेंगे ऐसे ही gold rank के लिए SAO में 1200 SP और SGO में 600 SP की purchase होते ही आप gold rank achieve कर लेंगे अप gold के बाद आती है platinum rank इसमें SAO में जैसे ही 2400 SP और SGO में 1200 SP पूरे होते हैं आप ये rank achieve कर लेंगे इसी तरह Emerald में SAO में required है 4800 SP और SGO में 2400 SP तो पाज में SAO में required है 12000 SP और SGO में 6000 SP Ruby Star में SAO में required है 24000 SP और SGO में 12000 SP इसी तरह Sapphire में SAO में required है 48000 SP और SGO में 24000 SP जैसे ही आपकी ये ranks complete हो जाती हैं उसी मन्त आपको उत महिने की आखरी तारी को ये monthly sales performance commission दे दी जाती है अब हम जानते हैं कि इसका formula क्या है हम total monthly sales performance calculate कैसे करेंगे अब total SP turnover company का एक महिने में हुआ 20 lakh SP 33 रुपे को multiply करेंगे 20 lakh SP से जिसका total आता है 6,60,000 रुपे जो company percentage में उन लोगों को देती है जिन होने एक महिने में ये rank qualify करी है ये पैसा distribute होता है 1st से लेकर 8th rank तक जिसमें हर rank पर अलग-अलग percentage है जो पहले से ही तैह है अब हम जान लेते हैं कि किस rank पे कितनी percentage मिलती है bronze rank पे आपको मिलती है 9.86% जिसकी maximum limit है 1500 रुपे silver rank पे 10.26% जिसकी maximum limit है 4500 रुपे gold rank पे 9.46% जिसकी maximum limit है 9000 रुपे platinum rank पे 11.33% जिसकी maximum limit है 20,000 रुपे emerald rank पे 13.86% जिसकी maximum limit है 45,000 रुपे topaz rank पे 20.66% जिसकी maximum limit है 1,50,000 रुपे और इसके साथ साथ आपको एक Thailand का trip भी मिलता है ruby star rank पे 11.86% जिसकी maximum limit है 2,30,000 रुपे और sapphire rank पे 12.66% जिसकी maximum limit है 3,60,000 रुपे और ये rank अचीव करते ही दुबाई में 3,9,4 days का couple plus 2 बच्चों का trip भी मिलता है bronze rank के लिए मान लेते हैं total achievers है 42,10 अब total fund distribution के लिए हुए 6,60,000,000 इंटू 9.86% जो की हुआ 65,12,000 रुपे अब monthly sales commission rate यानी MSCR निकालने के लिए 65,12,000 डिवाइड करेंगे 42,10 से जो total number of achievers हैं bronze rank के लिए इसका total आता है 1546 रुपे और 89 पैसा अब यहाँ company ने maximum limit सेट करी हुई है जो है 1500 रुपे इस तरहा ruby star rank के लिए total achievers अगर 32 हैं तो total fund of distribution निकालने के लिए 6,60,000,000 को multiply करेंगे 11.86% से जो की आया 78,32,002 रुपे अब MSCR के लिए 78,32,002 रुपे को divide करेंगे 32 से जो आया 2,44,750 रुपे और यहाँ पे इसकी maximum limit है अब हम बात करते हैं Star Sales Leadership Commission की इस commission में 9th rank से लेकर 14th rank तक आते हैं दोस्तों आईए जानते हैं कि इसका percentage कैसे आप सबको मिलता है इन 6 ranks के commission distribution के लिए company ने 15 रुपे रखे हैं और इसको देने की अवधी 12 महीने की है अब Star Sapphire Rank को company ने दिये हैं 23.20% जिसकी maximum limit आठ लाख 20,000 रुपे है इसके साथ company एक self trip भी देती हैं मलेशिया का Next rank है Diamond Rank इसमें company ने दिये हैं 18.3% और इसकी limit है 12,40,000 रुपे और साथ ही company एक fully paid माजी trip भी देती है कपल देती हैं अगली rank है हमारी Blue Diamond की इसमें company आपको 17% कमिशन देती है जिसकी maximum limit बाइस लाख रुपे है और ये rank अचीव करते ही Switzerland में 5 night, 6 day का एक कपल और दो बच्चों का trip भी मिलता है अब बढ़ते हैं अगले level पर जो है Black Diamond यहाँ पर company ने 14% का कमिशन रखा है और इसकी maximum limit है 35,000 रुपे इस level को अचीव करते ही company की तरफ से St. Petersburg, Russia का 4 nights, 5 days का trip भी मिलता है Next Royal Diamond rank है यहाँ पे 13.5% का कमिशन मिलता है और इसकी limit है 69,000 रुपे और साथ में आपको मिलता है Singapore, Malaysia का 5 nights और 6 day का कपल और दो बच्चों का trip अब हम बात करते हैं हमारे crown diamond level की यहाँ पर 14% की कमिशन मिलती है और इसकी maximum limit 93,000,000 रुपे है और साथ ही आपको मिलता है Moscow का 4 nights, 5 day का टूर एक कपल और दो बच्चों के लिए 9th rank है हमारा Star Sapphire इस rank में आपको SAO यानि Sales Achievement Organization में 96,000 SP and SGO यानि Sales Generation Organization में 48,000 SP होते ही आप Star Sapphire rank qualified कर जाते हैं जैसा कि बाकी ranks में था यहाँ भी कोई limit नहीं है आप कभी भी rank qualify कर सकते हैं Next rank है Diamond की इसमें आपको SAO में 1,92,000 SP और SGO में 96,000 SP होते ही आप Diamond rank qualify कर जाते हैं अगली rank Blue Diamond है इसमें आपको SAO में 3,84,000 SP और SGO में 1,92,000 SP पूरे होते ही Blue Diamond rank qualify हो जाएगी ऐसे ही Black Diamond में SAO में 7,68,000 SP और SGO में 3,84,000 SP पूरे होते ही आप Black Diamond rank qualify कर जाएगे इसे ही Royal Diamond में SAO में 15,36,000 SP और SGO में 7,68,000 SP पूरे होते ही आप Royal Diamond के लिए qualify हो जाएगे और 7 ही इस level की commission के लिए भी Next rank है Crown Diamond की जिसमें आपको SAO में 30,72,000 SP और SGO में 15,36,000 SP पूरे होते ही आप Star Sales Leadership Commission में टॉप पे आ जाएगे अब सारी calculations होती कैसे हैं Company turnover अगर है 20,00,000 SP का तो distribution के लिए Company ने रखा है 15 रुपे पर SP अब 15 को हम multiply करेंगे टोटल SP से जो है 20,00,000 इसका टोटल आएगा 3 करोड रुपे अब ये 3 करोड रुपे company distribute करेगी सारे rank में according to percentage जो की पहले से company द्वारा तैह है अब Star Sapphire में अगर पहले महीने में total achiever 10 हैं तो यहां total fund आएगा 3 करोड इंटू 23.2% जो बना 69,00,000 अब हम MSCR की बात करें तो वो आया total fund for distribution by total number of achiever जो हुआ 69,00,000 divided by 10 जो हुआ 6,09,000 अब ये जो पैसा है 6,09,000 ये मिलेगा A to J 10 लोगों को up to maximum prescribed limit इस amount को देने की maximum term है 12 महीने क्यूंकि इस commission को company 12 महीने तक ही release करती है जो लोग qualify करते रहते हैं पुरानों को उस percentage से बचा हुआ देती रहती है और नए जो लोग qualify होते हैं उन्हें नई percentage से नया दे देती है इसे हम एक example से समझते हैं स्टार सफायर को मिला 6,09,000 रुपे और इनकी prescribed limit है 8,20,000 रुपे तो total limit में से इन्हें 1,24,000 कम मिला अब अगले महीने जब business आएगा उसमें से 23.20% निकालने के बाद जो amount आएगा उसमें से पहले 1,24,000 पुराने लोगों को दिया जाएगा और बाकी जो बचा amount होगा वो नए 10 लोगों को दिया जाएगा कमपनी ने हर rank की एक prescribed limit सेट करी हुई है उसी के इसाब से सबको commission मिलती है इस तरीके से कमपनी अपनी star sales leadership commission distribution करती है अब हम बात करते हैं ambassador club leadership commission की 15th rank है हमारा ambassador rank इस rank में आपके SAO में 61,33,000 SP और FGO में 30,72,000 SP की purchase होते ही आप ये rank qualify कर जाते हैं नेक्स बात करते हैं royal ambassador की ये income qualify करने के लिए एक करोर 22,88,000 SP SEO में और 61,44,000 SP SGO में purchase या re-purchase आपके सभी group के दवारा होनी चाहिए तो ही आप royal ambassador की income qualify कर लेते हैं नेक्स बाती है हमारी crown ambassador की इस income को qualify करने के लिए 2,45,06,000 SP आपके SAO में और 1,22,88,000 की SGO में purchase या re-purchase होनी चाहिए ये होते ही आप crown ambassador rank qualify कर जाते हैं इसके बाद हमारा last rank आता है brand ambassador जिसको qualify करने के लिए आपके SAO में 4,91,52,000 SP और SGO में 2,45,06,000 SP चाहिए होंगे ये पूरा होते ही आप brand ambassador rank qualify कर जाएंगे इस commission में कोई भी months की limit नहीं है जैसे पहले ranks में थी और इस commission के लिए company 7 रुपे निकालती है और इस percentage की अनुसार commission बनती है ambassador rank leadership commission की percentage company ने set कर युई है इस rank में company ने दिया है 32.15% इस rank की maximum prescribed limit है एक करोड पचास लाग और साथ ही company उस्ट्रेलिया का five night six days का self trip भी देती है royal ambassador rank में company ने दिया है 25% इस rank में company की maximum prescribed limit है 2 करोड पचासी लाग crown ambassador rank इस rank में company ने दिया है 25% इस rank की maximum prescribed limit है 5 करोड पचास लाग brand ambassador rank इस rank में company ने दिया है 17.85% इस rank की maximum prescribed limit है 12 करोड और साथ ही एक उस्ट्रेलिया का five night six day का couple प्लस दो बच्चों के लिए two अब सारी calculation होती कैसे है company turnover अगर 20 लाग SP का है distribution के लिए company ने रखा है 7 रुपे पर SP अब साथ को multiply करेंगे total SP ते जो है 20 लाग इसका total आएगा एक करोड चालिस लाग रुपे अब यह है एक करोड चालिस लाग रुपे company distribute करेगी इस rank में according to percentage जो की पहले से company द्वारा तैय है अब ambassador में अगर महीने में total achiever एक है तो यहां total fund आया एक करोड चालिस लाग इंटू 22.15% जो बना 45 लाग एक हजार इसका MSCR आया 45 लाग एक हजार रुपे divided by number of rank achievers जो है एक तो total आया 45 लाग एक हजार इसी तरह हमारी हर rank calculate होगी उसकी percentage के अनुसार अब हम बात करते हैं regular sales commission के इस commission में company आपको 10% retail profit देती है आपकी self regular purchase as people अब आपकी दोनों organizations में भी products की जरूरत के अनुसार लोग उने regular purchase करते हैं तो आपकी दोनों organizations में जितने भी groups हैं वो दोबारा product purchase करेंगे उसका commission calculate करने के लिए formula company ने दिया हुआ है जिसे हम regular sales commission कहते हैं अब SEO में आपके सारे groups ने जो purchase करी है वो है 25 RSP और SGO में है 41 RSP अब इसमें company देखती है equivalent SP जो minimum 25 SP होना चाहिए अब इन दोनों groups में से company ने निकाले 25 SP और बाकी के next week के लिए carry forward कर दिये जो है 16 SP अब इसकी calculation देखते हैं वो कैसे होती है regular sales commission rate यानी RSCR निकालने के लिए total regular SP of company लेने हैं और उसे multiply करना है 65 रुपे से क्योंकि इस commission में company 65 रुपे distribute करती है एक SP पर और फिर divide करना है total equivalent RSP cycle of company in that week इसे हम एक example की मदद से समझते हैं अब total regular sales SP है 21,000 SP और एक SP का rate है 65 अब 21,000 SP multiply by 65 हुए 13,65,000 और total equivalent cycle of regular sales SP उस week में company की हुई 910 तेरा लाख 65,000 divided by 910 cycle हुए 1500 रुपे अब ये आया पर 100 SP का rate 1500 एक SP की maximum limit हुई 15 रुपे की और 100 SP की maximum limit है 1500 इसी तरह अगर ये RSCR 1500 से ज़्यादा आता है तो भी maximum limit of one regular SP 15 रुपे ही रहेगी इसके साथ ही regular sales commission की भी weekly maximum eligibility limit decide की गई है जो सभी direct sellers के लिए same है जो है 3 रुपे अब चाहे आपकी category executive हो या super executive हो या फिर premium और जो minimum payout है वो 25 SP से शुरू होता है फिर 50 SP फिर 75 SP और फिर 100 SP का दिया जाता है मतलब 25 SP के multiples में और ये सब commission प्राप्त करने के लिए physical KYC कराना अनिवार रहे है और इस income पे TDS भी कटता है as per the rules of government of India तो ये था SLPS Wellness Private Limited का marketing plan Now, use the product, get the results and share it with people. Thank you